Audio Jungle.
दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं kheldhaba और मैं हूं नवीन चंद्र मनोज। फीफा विश्व कप की कहानी सीरीज में आज हम आपको बताने जा रहे हैं 1934 विश्व कप के बारे में। वर्ष 1934 के विश्व कप football की मेजबानी इटली ने की थी। यूं तो मेजबानी की दौड़ में इटली और स्पेन दोनों शामिल थे, पर मौका इटली को मिला। इस विश्व कप से क्वालिफाइंग राउंड की शुरुआत हुई। मेजबान इटली को भी क्वालिफाइंग राउंड खेलना पड़ा। कुल 32 टीमों ने क्वालिफाइंग राउंड में हिस्सा लिया और आखिर में 16 टीमों ने इस प्रतियोगिता के लिए अर्हता हासिल की। पहले विश्व कप के विजेता उरुग्वे ने इस आयोजन का बहिष्कार किया। कारण यह था कि उसकी मेजबानी में आयोजित पहले विश्व कप में मात्र चार यूरोपीय देशों ने हिस्सा लिया था। 27 मई से 10 जून 1934 तक आयोजित इस football महाकुंभ के मुकाबले इटली के आठ शहरों में खेले गए। जिन टीमों ने अर्हता हासिल की थी वे थी Argentina, Austria, Belgium, Brazil, Czechoslovakia, मिस्र, France, Germany, Hungary, Italy, Netherland, Romania, Spain, Sweden, Switzerland और यूएसए। इस विश्व कप में पहले राउंड से नॉकआउट स्टेज तक यूरोप की आठ टीमें Austria, Czechoslovakia, Germany, Hungary, Italy, Spain, Sweden और स्विट्जरलैंड की टीम शामिल रहीं। नब्बे मिनट के बाद अगर कोई मैच टाई हो जाता, तीस मिनट का अतिरिक्त समय खेला जाता था। यदि अतिरिक्त समय के बाद भी स्कोर बराबरी पर रहा तो मैच अगले दिन फिर से खेला गया। Italy, Spain, Austria, Hungary, Czechoslovakia, Switzerland, Germany और स्वीडन ने क्वार्टर फाइनल में प्रवेश किया। क्वार्टर फाइनल में पहली बार ऐसा हुआ जब मैच दोबारा खेला गया। इटली और स्पेन के बीच मैच अतिरिक्त समय तक गया, लेकिन स्कोर एक एक की बराबरी पर रहा। मैच दोबारा खेला गया जिसमें इटली ने स्पेन को एक शून्य से हरा दिया। इसके अलावा ऑस्ट्रिया ने हंगरी को दो एक, चेकोस्लोवाकिया ने स्विट्जरलैंड को तीन दो, जर्मनी ने स्वीडन को हराकर सेमीफाइनल में प्रवेश किया। सेमीफाइनल में मेजबान इटली ने ऑस्ट्रिया को एक शून्य से और चेकोस्लोवाकिया ने जर्मनी को तीन एक से हराकर फाइनल का टिकट पाया। फाइनल में इटली के खिलाफ 70 मिनट तक चेकोस्लोवाकिया की टीम एक शून्य से आगे थी, लेकिन मैच खत्म होने से पहले किसी तरह इटली की टीम ने एक गोल कर दिया और मैच एक एक की बराबरी पर आ गया। इसके बाद फाइनल अतिरिक्त समय में खेला गया, जहां इटली की टीम ने गोल करके खिताब पर कब्जा कर लिया। इटली के पक्ष में यह परिणाम दो एक का रहा। तीसरे स्थान के लिए हुए मुकाबले में जर्मनी ने ऑस्ट्रिया को तीन दो से पराजित कर तीसरा स्थान हासिल किया। उन्नीस का विश्व कप विवादों से भी घिरा रहा। दूसरे विश्व कप football की मेजबानी इटली को मिली थी। फीफा के इस फैसले पर आश्चर्य भी व्यक्त किया गया, क्योंकि इस समय इटली की बागडोर मुसोलिनी के हाथों में थी। यहाँ तक कहा गया कि मुसोलिनी ने विश्व कप को अपने प्रचार प्रसार के लिए इस्तेमाल किया। आरोप तो यहाँ तक लगाए जाते हैं कि इटली के मैचों में रेफरी तक मुसोलिनी के कहने पर नियुक्त हुए थे। यह भी कहा गया कि स्वीडन के जिस रेफरी ने सेमीफाइनल और फाइनल मैच कराया था, उसने पहले मुसोलिनी से मुलाकात की थी। कुछ रेफरी ने तो इटली के पक्ष में इतने फैसले दिए कि बाद में उनके देशों ने उन्हें हटा दिया। विवादों की छाया में हुए इस विश्व कप में ऐसा पहली बार हुआ जब पिछली चैंपियन टीम उरुग्वे ने प्रतियोगिता में हिस्सा नहीं लिया। उरुग्वे ने यह कहते हुए इटली आने से इनकार कर दिया कि पिछले विश्व कप में कम ही यूरोपीय देशों ने उसकी मेजबानी में आयोजित टूर्नामेंट में हिस्सा लिया था। उन्नीस विश्व कप के लिए इतालवी सरकार ने 35 लाख लीरा का आवंटन किया था। लीरा इटली की करेंसी थी। विश्व कप के दूसरे संस्करण ने पहले कभी किसी अन्य football टूर्नामेंट की तुलना में स्टेडियम में अधिक विदेशी समर्थकों को आकर्षित किया। यह एकमात्र मौका था जब सभी क्वालिफाइंग क्वार्टर फाइनल टीमें यूरोप से थी। उन्नीस के विश्व कप में Austria, Czechoslovakia, Germany, Hungary, Italy, Spain, Sweden और स्विट्जरलैंड की टीम अंतिम आठ में अपनी जगह बनाई थी। उन्नीस के football विश्व कप में कुल 70 गोल किए गए थे और चेकोस्लोवाकिया के ओल्ड्रिक नेगडली पाँच गोल के साथ टूर्नामेंट के शीर्ष गोल करने वाले खिलाड़ी बने।